बूर्णिंग स्टुडेंट्स हमने कल 4.4 स्टार्ट कर दी थी इसके कोश्च नमर 1 2 5 हमने कर ले थे आज हम 6 रूट 10 करने वाले हैं कोश्च नमर 6 है अ ग्रैनरी थे 25,640 केजी और और डिनरी राइस के ग्रैनरी है ग्रैनरी मीन्स मतलब अन गार जहां पर अन रखा जाता है जहां पर गेहु चावले सब रखे जाते हैं स्टोर टाइप ठीक है वहां पर इतना केजी और डिनरी राइस है और इतना केजी बासमती राइस है और इतना केजी है वीट clear what is the total weight of grains in granary तो उस अनगार में उस store में कितना total weight grains रखा है कितना अनाज रखा है ये बताना है तो कैसे निकलेगा जब हम rice को ordinary rice plus बासमती rice और wheat को जब हम add कर देंगे तो हमारा grains at total weight आ जाएगा clear question number 7 है a rich man left behind इतना रुपीज for his wife एक अमीर आदमी ने इतने रुपे अपने वाइफ के लिए छोड़ दिये है और इतने रुपे for his for his son उसने अपने बेटे के लिए छोड़ दिये है और इतने रुपीज for her daughter अपने बेटे के लिए छोड़ दिये clear how much money did the man leave behind तो इसने कितने रुपीज छोड़ दिये है सब के लिए ये बताना है तो आपको क्या करना पड़ेगा इसमें भी plus करना पड़ेगा कि उसने कितने रुपे अपने वाइफ के लिए छोड़े plus बेटे के लिए कितने छोड़े है तो ये कैसे find होगा जब हम add कर देंगे तो इनका total money find हो जाएगा clear question number 8 है in one regiment there are इतना soldiers कि एक regiment में इतने सैनिक है इतने soldiers हैं दूसरे regiment में इतने soldiers हैं ठीक है और third regiment में इतने soldiers हैं और कुछ soldiers अभी जोइन हुए है ठीक है कुछ soldiers अभी जोइन हुए है इस regiment में मतलब अभी आए है नए नए तो total number of soldiers बताना है आपको कितना है तो total number of soldiers कैसे निकले का जब हम सब को add कर देंगे clear second last question है a man buy a car for himself एक आदमी ने अपने लिए कार खरी दी इतने रुपी की ठीक है एक bike खरी दी है motorcycle खरी दी है इतने रुपे की अपने बेटे के लिए और उसने एक scooter भी खरी दी है अपने daughter के लिए इतने रुपे के लिए और एक उसने खरी दी है bicycle bicycle means cycle इसके लिए अपने चोटे बेटे के लिए ठीके फाइंड टोटल मनी इसमेंट उसने कितने रुपे खर्च किया है टोटल यह आपको बताना है उसने पहले अपने लिए कार खरी दी है एक बाइक खरी दी है एक स्कूटी खरी दी है और एक साइकल खरी दी है तो उसने टोटल कितना खर्च किया यह बताना है आपको तो कैसे find होगा जब हम इसको add कर देंगे clear last question है a man deposited इतना rupees in a bank in a year एक साल में इतने रुपे जमा कर दिये एक आदमी ने और next year अगले साल उसने इतने रुपे जमा किये और अगले साल इतने रुपे जमा किये ठीक है तो यह बताना है कितने रुपे उसके bank में जमा हो गये है कैसे find होगा यह ऐसा ही same question हमने question number two में भी किया था है ना सेम कोशन था कोशन नमबर टू में तो कैसे फाइंड होगा टोटल मनी उसने कितना डिपोजिट किया बैंक में कितना जमा किया बैंक में टोटल जब अब तीनों येर वाले को एड कर देंगे क्लियर यह थे कोशन नमब 6-10 आज आज की देट में आप अपनी नोटबु होती है तो बता देजिएगा ओके